Hello everyone, JEE classes परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं प्रियंका शर्मा और आप मेरे साथ अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड पढ़ते हैं। आप इसे मैथमेटिक्स सेकंड भी कह सकते हैं। देखिए, आप सभी जानते हैं हम इंटीग्रेशन पढ़ रहे हैं। इंटीग्रेशन में भी हम टॉपिक पढ़ रहे हैं इंटीग्रेशन ऑफ स्पेशल फंक्शंस या सम इंपॉर्टेंट इंटीग्रल के नाम से ये Chapter जाना जाता है। तो आप शेयर कर दीजिए इस क्लास को, अपने सभी दोस्तों को, सभी को बुला लीजिए कि क्लास स्टार्ट होने वाली है। स्टार्टिंग से क्लास को ज्वाइन करेंगे ताकि आपका कोई भी पॉइंट मिस ना हो। जो भी हम बताते हैं स्टार्टिंग से वो सब चीज़ें आपको क्लियर रहें। तो चलिए हम करते हैं शुरुआत आज की क्लास की। देखो, जैसे कि आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं टाइप सिक्स ये दिया गया है। इसका मतलब हम इससे पहले वाले जो टाइप्स हैं वो कवर करा चुके हैं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने आपसे पहली वाली क्लासेस नहीं देखी हैं वो सारी क्लासेस देख लीजिएगा। इस Chapter में टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, टाइप फोर, टाइप फाइव ये सारे टाइप हम करा चुके हैं। तो ये सब देख लीजिएगा ताकि आपको इससे पहले वाले ये जो Chapter के Topics हैं वो सब क्लियर हो जाएं। साथ ही इससे पहले जो चैप्टर्स हैं वो भी देख लीजिएगा ताकि आपको पूरा इंटीग्रेशन क्लियर हो जाए। Chapter वन इंटीग्रेशन, इसके बाद हमने पढ़ाया इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन, इसके बाद integration by part, then integration by partial fraction, वो सब देख लीजिएगा ताकि आपको सारा इंटीग्रेशन क्लियर हो जाए। आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहां जाके सारी क्लासेस को देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए फिर शुरू करते हैं आज की क्लास। टाइप सिक्स में क्या है, देखो x square plus minus one लिखा है हमने ऊपर। इसका मतलब ये है कि प्लस भी हो सकता है और माइनस भी हो सकता है, अलग अलग हैं ये दोनों। ठीक है, हमने एक कंबाइन करके लिख दिया है, तो प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, नीचे भी प्लस या माइनस कुछ भी हो सकता है। तो जब भी इस टाइप की कंडीशन बनती है, मीन्स ऊपर स्क्वायर में दी गई हो value x square plus one या माइनस वन और नीचे पावर फोर, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देना है, ऊपर भी और नीचे भी। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, divide by x square, x square in numerator and denominator, अंश और हर में एक्स स्क्वायर से भाग देने पर। इसके बाद क्या हो जाएगा, जैसे ही आप यहां पर एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो देखिए क्या बनेगा, ये बन जाएगा, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो वन हो जाएगा, it means one plus minus one upon x square. ठीक है, इसके अलावा x की पावर फोर, फोर को डिवाइड करेंगे x square plus minus k plus minus one upon x square. ठीक है, dx।
अब देखो, अब ऊपर दो वैल्यूज हैं, एक वैल्यू प्लस में है, एक वैल्यू आपकी माइनस में है, ठीक है, एक वैल्यू प्लस में है, एक वैल्यू माइनस में है, तो हम कैसे Solve करेंगे इसको? करना क्या है आपको, आपको यदि प्लस में वैल्यू बनती है, इफ न्यूमरेटर आपका है one plus one upon x square, ठीक है, तब आप क्या करेंगे, x minus one upon x को टी मान लेंगे, ठीक है, तब आप ये बनाएंगे x minus one upon x is equal to t, ठीक है। यदि हम इसे क्यों टी मान रहे हैं, चलो ये भी बता देते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ये पहला पॉइंट है, x, इसको आप लिख सकते हैं x माइनस x की पावर माइनस वन, डिफरेंशियल किया आपने, x का डिफरेंशियल वन, इसका हो जाता है minus one x raise to the power minus one minus one, बाद में आपको dx लिख देना है is equal to D T, या one minus minus plus x की power minus two d x is equal to d t, या one plus one upon x square d x is equal to d t, ठीक है, यही वैल्यू बन के आती है। न्यूमरेटर में one plus, plus one upon x square d x है, तो आपको ऐसा कर देना है। अब देखो यदि ऐसा नहीं है, सेकेंड पॉइंट ये हमने बता दिया आपको क्यों मानना है। ये जो वैल्यू हम टी मान रहे हैं ये हमें न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में बना देना है, ठीक है, कैलकुलेशन के बाद ही डिनोमिनेटर में बना देना है, डिनोमिनेटर में बन जाएगा ऐसा, ठीक है। यदि ऐसा हो जाए, न्यूमरेटर होता है अंश, यदि न्यूमरेटर है आपका one plus one, one minus one upon x square, तब आपको क्या करना है, तब यहाँ बीच में प्लस लगा देना है, ठीक है, प्लस वाली वैल्यू मान लेनी है। तो आपने मान लिया x plus one upon x is equal to t, ठीक है, आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको यही मिल जाएगा। क्लियर भाई, ये दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, आपको क्वेश्चन Solve करने में आसानी रहेगी। क्लियर? तो क्या करेंगे हम, देखो क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन ले लेते हैं, Solve करते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा कि हम क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। प्लस वाला करा देते हैं क्वेश्चन, एक क्वेश्चन माइनस वाला करा देते हैं, एक ऐसा करा देते हैं जिसमें हमें आ, इसको टी मानना है, एक ऐसा करा देते हैं जिसमें इसको टी मानना है, तो आपको दोनों डाउट्स क्लियर हो जाएंगे आपके, ठीक है। चलिए क्वेश्चन लेंगे हम। यदि केवल एक्स स्क्वायर आता है अंश में, तब आप जोड़ लेंगे और घटा लेंगे, मतलब बना लेंगे ऐसा x square plus minus one, मतलब प्लस वन या एक्स स्क्वायर माइनस वन, ताकि आप आसानी से क्वेश्चन को Solve कर सकें।
ये दोनों वैल्यूज नोट पॉइंट में लिख लीजिएगा। देखो क्वेश्चन है हमारा integration of x square plus one x की power four minus x square plus one d x. ठीक है, ये है क्वेश्चन आपका। तो क्या करेंगे, हमने सबसे पहले एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देना है, तो एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे सबसे पहले इसको। तो divide by x square, numerator and denominator, अंश और हर में एक्स स्क्वायर से भाग देने पर। तो जैसे ही हम एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो x square upon x square plus one upon x square, नीचे देखिए एक्स की power four upon x square, x square upon x square plus one upon x square. हमने हर एक टर्म को डिवाइड कर दिया है ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। अभी हमने थोड़ी देर पहले जब डिवाइड किया था तो डायरेक्ट लिख दिया था, ठीक है, कि एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे तो आपको वैल्यू वन मिल जाएगी। यहाँ पर हमने हर एक स्टेप लिख दिया है, अलग अलग टर्म को डिवाइड किया है एक्स स्क्वायर से ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो कि डिवाइड कैसे किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये हो जाएगा integration of one plus one upon x square. यहाँ पर देखो इससे इसको डिवाइड किया, एक्स स्क्वायर पावर फोर है, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो दो पावर बचेंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, मीन्स वन। ये value one upon x square d x. अब देखो थोड़ा सा Solve कर लेते हैं पहले इसको, उसके बाद मान लेंगे। Integration of one plus one upon x square, x square plus one upon x square minus one d x. ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब देखो हमने क्या किया, हमने मान लिया, ऊपर देखना है, ऊपर बीच में प्लस लगा हुआ है तो माइनस वाली वैल्यू को टी मानना है, ऊपर बीच में माइनस लगा है तो प्लस वाली वैल्यू को टी मानना है। क्लियर? तो हमने क्या किया, हमने मान लिया x minus one upon x is equal to t. ठीक है, हमने इसको टी मान लिया क्योंकि यहाँ प्लस दिया गया है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब इसका डिफरेंशियल करना है। देखो डिफरेंशियल करते हैं, इधर लिख देते हैं हम डिफरेंशिएशन करके। देखो आप जानते ही हैं, हमने बस क्या किया है, डिफरेंशियल वो डिवाइड किया है। डिफरेंशियल करेंगे इसका, चलो इधर ही लिख देते हैं। x का differential one, one upon x है, जब आप इसका डिफरेंशियल करेंगे तो minus one upon x square मिलेगा। D x is equal to d t. ठीक है, Solve कर देते हैं इसको आगे। माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, मीन्स डिफरेंशियल करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो बन जाती है One minus minus plus one upon x square d x is equal to d t, ठीक है। इसके बाद हमने ये लिखा है, ठीक है। अब देखो ये जो वैल्यू ऊपर है one plus one upon x square d x, इसकी वैल्यू आ गई डी टी। अब यहाँ पर ये है x square plus one upon x square, इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे भाई? जो हमने माना है टी वो तो क्वेश्चन में कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, दिखाई नहीं दे रहा है आपको क्वेश्चन में वो, तो या तो आप उसे बना लें। कैसे बनाएंगे? माइनस वाली वैल्यू आएगी माइनस टू प्लस टू करने के बाद, ठीक है, बनाएंगे तो आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, तो आप क्या करेंगे, इसको ले लेते हैं। हमने इसे माना t, x plus minus one upon x is equal to t, square कर देंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। तो जैसे ही हम इसको स्क्वायर करेंगे x minus one upon x whole square is equal to t square, ठीक है। दोनों साइड का स्क्वायर होता है, ऐसा तो नहीं है ना कि आप एक ही साइड का स्क्वायर कर देंगे दूसरे को रहने देंगे एज इट इज। ये हो जाएगा a square plus b square minus two a b, तो two x into one upon x is equal to t square. X से एक्स कैंसिल हो जाएगा तो वैल्यू बनेगी x square plus one upon x square minus two is equal to t square. या इस टू को इधर ले जाते हैं, जब टू को राइट साइड पर लेकर जाएंगे तो क्या बन जाएगा, यहाँ से हम लिख सकते हैं x square plus one upon x square is equal to t square, minus two उधर जाएगा तो प्लस टू बन जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखो हमने क्या किया था, हमने इसको टी मान लिया, डिफरेंशियल करने के बाद ये वैल्यू आ गई, मतलब ये जो इतनी वैल्यू है ये हमारी बन गई d t. X square plus one upon x square की वैल्यू क्या आ गई हमारे क्वेश्चन में, टी स्क्वायर प्लस टू, तो हम इसकी जगह लिख सकते हैं t square plus two, minus one अपनी जगह एज इट इज रहेगा। तो मीन्स हमने इसको लिख दिया d t upon integration of d t upon, इसकी वैल्यू है टी स्क्वायर प्लस टू, तो टी स्क्वायर प्लस टू, ये minus one as it is, ठीक है। तो वैल्यू हमें मिली integration of d t upon t square plus one. अब देखो छोटा सा क्वेश्चन बन जाता है, टी स्क्वायर प्लस वन लिखा जाए या वन प्लस टी स्क्वायर लिखा जाए, बात तो एक ही है। तो क्या होता है इसका इंटीग्रेशन, टेन इनवर्स टी, ठीक है, plus constant of integration c. अब टी की वैल्यू रख देंगे, टी हमने किसको माना था, x minus one upon x को, तो टी की जगह लिखेंगे tan inverse X minus one upon x plus c, यही हमारा आंसर है। क्लियर? ऐसे हमें क्वेश्चन को Solve कर देना है यदि ऊपर क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल और नीचे पावर फोर का पोलिनोमियल दिया गया है तो। ठीक है, पोलिनोमियल में भी जो हमने लिखा था, मतलब जिस टाइप का वैल्यू लिखी थी एक्सप्रेशन, उस टाइप का एक्सप्रेशन दिया गया है, तो हम क्वेश्चन को इस टाइप से Solve करेंगे, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। Then यदि ऊपर प्लस आता है तो x minus one upon x को टी मानेंगे, ऊपर माइनस आता है तो x plus one upon x को टी मान लेंगे। क्लियर? चलिए, ये तो था हमारा प्लस वाला एक क्वेश्चन। अब हम माइनस वाला एक क्वेश्चन आपको Solve करके दिखाते हैं। ठीक है, यदि वैल्यू माइनस में दी गई है, means x square minus one आ रहा है, तो हम क्वेश्चन को कैसे Solve करेंगे। ठीक है, देखो मान लिया सेम ही क्वेश्चन में ऊपर माइनस दे दिया जाए और नीचे तो जैसी वैल्यू है यदि ऐसी भी लिखी जाए या प्लस लिखा जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो उसे अकॉर्डिंग यहाँ से चेंज हो जाती है। ठीक है, तो लिख लेते हैं क्वेश्चन, उसके बाद Solve करते हैं। जैसे मान लिया क्वेश्चन हमें दिया गया है integration of x square minus one x की power four plus x square plus one plus x square plus one d x, ये क्वेश्चन है हमारा। तो देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले वही अंश और हर दोनों में एक्स स्क्वायर से भाग देने पर, ठीक है, अंश और हर दोनों में एक्स स्क्वायर से भाग देंगे तो हमने लिख दिया ये अंश तथा हर में एक्स स्क्वायर से भाग देने पर या भाग करने पर, भाग करेंगे तो क्या वैल्यू आ जाएगी, इंटीग्रेशन ऑफ, देखो अभी पिछले क्वेश्चन में हमने डिवाइड किया था तो इस बार हम डायरेक्ट लिख देते हैं। ठीक है, डायरेक्ट लिखेंगे, एक्स स्क्वायर को डिवाइड किया वन, वन को डिवाइड करेंगे एक्स स्क्वायर से तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर, यहाँ पर डिवाइड करेंगे एक्स स्क्वायर, पावर फोर है, दो पावर कैंसिल हो जाएंगी, यहाँ पर डिवाइड करेंगे वन और यहाँ डिवाइड करेंगे one upon x square d x. ठीक है, एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया तो ये वन हो गया, एक्स स्क्वायर यहाँ केवल वन है तो एज it is रहेगा, यहाँ एक्स की पावर फोर है, आप एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो दो पावर कैंसिल हो जाएंगी, दो पावर बचती हैं। यहाँ एक्स स्क्वायर है, जब आप इससे भाग देंगे तो पूरा पूरा कट जाएगा, केवल वन बचता है, यहाँ वन है तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए क्या करना है हमें, integration of one minus one upon x square, नीचे देखो पहले x square plus one upon x square plus one ऐसे लिख दिया है हमने डी एक्स।
अब आपको ये देखना है, यहाँ माइनस है तो प्लस वाली वैल्यू को टी मानना है, प्लस है तो माइनस वाली वैल्यू को टी मानना है। यहाँ क्योंकि माइनस है तो x plus one upon x को टी मान लेना है, तो हमने मान लिया x plus one upon x is equal to t। ठीक है, अब देखिए डिफरेंशियल करेंगे, x plus one upon x को हमने टी कहा, डिफरेंशियल कर देते हैं, x का डिफरेंशियल हो जाता है वन, वन अपॉन एक्स का डिफरेंशियल करेंगे तो ये हो जाएगा minus one upon x square. आपको बाहर लिख देना है dx is equal to D T, या फिर आप लिख सकते हैं one minus one upon x square d x is equal to d t. Clear? अब क्या करेंगे, देखो ये जो वैल्यू आई है one minus one upon x square d x, इसकी वैल्यू हमारे क्वेश्चन में आ गई है डी टी, इसको हमने कहा है टी, अभी ये वैल्यू तो नहीं है, तो इसे बनाने के लिए क्या करेंगे, ये वैल्यू जो है x plus one upon x is equal to t, square कर देना है दोनों साइड का, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स या दोनों पक्षों का वर्क करने पर बोथ साइड्स, तो ये हो गया x plus one upon x whole square is equal to T square. ठीक है, स्क्वायर कर देते हैं, इधर लिख देते हैं स्क्वायर करने के बाद, देखो इसका स्क्वायर करेंगे तो x square plus one upon x square plus two x into one upon x is equal to T square. Clear है, इतना समझ आ गया कैसे करना है। एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, अब जो आपके पास वैल्यू बचती है x square plus one upon x square plus two is equal to T square. ठीक है, यहाँ से इसकी वैल्यू निकालेंगे x square plus one upon x square, x square plus one upon x square is equal to, ये टू है प्लस में, राइट साइड पर आप लेकर जाएँगे माइनस में वैल्यू आ जाएगी, तो टी स्क्वायर माइनस टू। ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखो हमने क्या किया है, हमने x plus one upon x को टी माना, जिससे ये जो वैल्यू है one minus one upon x square d x, ये बन गई हमारी डी टी। ठीक है, यहाँ बन जाती है, तो हम इसको लिखेंगे डी टी, मतलब इतनी वैल्यू को हमने डी टी लिख दिया, तो क्वेश्चन हमारा बन जाएगा integration of d t. D t के बाद क्या लिखना है, d t upon देखो x square plus one upon x square इधर लिखा हुआ है, ये वैल्यू किस, इसकी वैल्यू आ जाती है टी स्क्वायर माइनस टू। देखो जब वेरिएबल हम चेंज करते हैं तो हर जगह वेरिएबल को चेंज करेंगे, ऊपर भी dx को भी dt में बदलेंगे, इसको भी t में चेंज करेंगे, इस पूरी वैल्यू को भी t में चेंज करेंगे। तो ये हो गया टी स्क्वायर माइनस टू और प्लस वन। हम इसको लिख सकते हैं integration of d t upon t square minus two plus one minus one, ठीक है। माइनस वन लिखा गया है, आप माइनस वन को माइनस वन स्क्वायर भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए हमारे पास फॉर्मूला होता है integration of one upon x square minus a square d x, ये हो जाता है one upon two a log x minus a upon x plus a plus constant of integration c, ठीक है। तो क्या करेंगे, x की वैल्यू है t और a की वैल्यू है वन, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू ए, तो two into one log t minus a upon t plus a plus constant of integration c। Clear? हमने x की, आ, x की जगह दिया हुआ था हमारे क्वेश्चन में t, तो t लिख दिया है, और a की वैल्यू थी हमारे क्वेश्चन में वन, तो हमने वन लिख दिया है। क्लियर? तो यहाँ तक तो हो गया हमारा इंटीग्रेशन। अब देखो हमारा आंसर यहाँ पर नहीं आता है। क्यों नहीं आता है हमारा आंसर यहाँ पर? क्योंकि क्वेश्चन हमारा x की फॉर्म में था, तो आंसर भी हमें x की फॉर्म में ही देना है। t हमने माना किसको था? t हमने माना था x plus one upon x को। तो अब हम यहाँ पर t की वैल्यू रख देते हैं, t की वैल्यू रख देते हैं x plus one upon x, तो हमारा क्वेश्चन बन जाएगा integration sorry one upon two log x minus one x plus one upon x minus one, ठीक है। तो one upon two log x plus one upon x minus one, x plus one upon x plus one plus constant of integration c। अब हम एलसीएम ले लेते हैं, ऊपर भी ले लेते हैं एलसीएम और नीचे भी ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ भी एलसीएम आ जाएगा x और नीचे भी एलसीएम आ जाएगा आपका x, ठीक है। एलसीएम लिया हमने ऊपर भी और नीचे भी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नीचे भी x हो जाएगा ऊपर भी x हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगी। थोड़ी सी कैलकुलेशन कर लेते हैं। वन अपॉन टू लॉग, देखो यहाँ एलसीएम लिया x, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, ये वन हमारा एज it is रहेगा, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई, नीचे भी एलसीएम एक्स, इसकी इसके साथ multiply x square plus one, इसकी इसके साथ multiply plus x plus constant of integration c. ठीक है, अब देखो इस x से ये x cancel हो जाएगा, तो हमारे पास क्या वैल्यू बचती है, हमारे पास वैल्यू बचती है one upon two log x square plus one minus x, x square plus one plus x plus c. अब देखो सही तरीके से लिख लेते हैं, सही फॉर्म से मतलब है हमारा कि पहले क्वाड्रेटिक, अ, मतलब एक्स स्क्वायर वाली टर्म, क्वाड्रेटिक टर्म, अ, फिर उसके बाद पावर एक्स की one, x square minus x plus one, means हम इसको ऐसा लिखेंगे one by two log x square minus x plus one, x square plus x plus one plus constant of integration c. यही हमारा आंसर है। ठीक है, हमें ऐसे Solve कर देना है क्वेश्चन। क्लियर? तो अब आपको दोनों टाइप समझ में आ गए हैं कि यदि हमें क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर माइनस वन दिया गया है ऊपर तो हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन दिया गया है तो क्या करेंगे, मीन्स यदि माइनस में है तो x plus one upon x को टी मानना है, वैल्यू प्लस में आ रही है तो x minus one upon x को टी मानना है। चलिए अब इससे आगे बढ़ जाते हैं। देखो कभी-कभी हमसे क्वेश्चन इस टाइप से पूछ लिया जाता है, रूट टेन एक्स, केवल रूट टेन एक्स का इंटीग्रेशन कीजिए। अब देखो टेन एक्स का इंटीग्रेशन करने के लिए हम क्या करते हैं, उसको साइन कॉस में चेंज कर लेते हैं। ठीक है, तो रूट टेन एक्स को इंटीग्रेट करने के लिए क्या करेंगे, हम थोड़ी सी कैलकुलेशन करते हैं उसमें, मान लेते हैं, अ, टेन एक्स हमारा टी है। ठीक है, टेन एक्स का डिफरेंशियल करेंगे तो टी स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, तो करके दिखाते हैं आपको। हमारा जो क्वेश्चन है इस टाइप का जो भी क्वेश्चन, अ, पूछा जाता है एग्जाम में, रूट टेन एक्स या रूट कॉस एक्स या फिर दोनों प्लस में लिख दिए जाएं, तो वो क्वेश्चन कैलकुलेशन के बाद इस फॉर्म में आ जाता है जो हम Solve कर रहे हैं। फिर इसको इसी टाइप से Solve किया जाता है जैसे हमने इसको Solve किया है। ठीक है, तो चलिए हम आपको उस पॉइंट तक पहुंचाकर छोड़ देते हैं जहां के बाद आप कैलकुलेशन आसानी से कर पाएंगे। ठीक है, चलिए तो हम बढ़ते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है रूट टेन एक्स, यही ले लेते हैं, तो आप रूट कोट एक्स कर लीजिएगा, root tan x plus root cot x को भी Solve कर लीजिएगा। ठीक है, तो केवल अंडर रूट टेन एक्स दिया गया है, इंटीग्रेशन ऑफ, तो टी मान लेना है, टी मान लीजिए या एक्स मान लीजिए, एक्स तो खैर है ही क्वेश्चन में, थीटा दिया गया है तो आप एक्स मान लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या करेंगे, क्वेश्चन ये है integration of root tan x, tan x d x, ये है क्वेश्चन। तो हमने क्या किया, हमने मान लिया tan x is equal to t. ठीक है, हमने मान लिया tan x is equal to t.
टी स्क्वायर, ठीक है, डिफरेंशियल कर देंगे। टेन एक्स का डिफरेंशियल क्या हो जाता है, sec square x, d x is equal to, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका टू टी डी टी, या d x is equal to ये हो जाएगा आपका two t d t upon sec square x. अब यदि हम अपने क्वेश्चन में देखें तो सेक स्क्वायर एक्स तो नहीं है, तो हमें इसे चेंज करके, आ, मतलब हमें इसको चेंज कर देना है टेन में ही। टोटल क्वेश्चन को टी में ही कन्वर्ट करना है, जो है क्वेश्चन में उसको लेकर चलना है, उसकी वैल्यू हमें लिखनी है टी की फॉर्म में। अब देखो टेन एक्स है तो हमने इसको टी स्क्वायर मान लिया है, सेक स्क्वायर एक्स नहीं है तो केवल डी एक्स की वैल्यू निकाल दी, सेक स्क्वायर एक्स को राइट साइड पर ले गए। अब हम जानते हैं, अ, कि टेन एक्स और सेक एक्स में रिलेशन होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है, one plus tan square theta is equal to sec square theta, ये होता है। तो हमने क्या किया, इसको चेंज कर दिया, हमने इसको लिखा two t d t one plus tan square x, ठीक है, one plus tan square x हो जाता है हमारा सेक स्क्वायर एक्स। तो ये वैल्यू हो जाएगी two t d t one plus tan tan x की वैल्यू टी स्क्वायर है, तो हमने यहाँ लिखा टी स्क्वायर, ये हो जाएगा स्क्वायर। टी स्क्वायर का स्क्वायर आप करेंगे तो पावर फोर हो जाएगी, ठीक है, पावर फोर हो जाएगी टी स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो, तो ये हुआ हमारा d x is equal to two t d t upon two t d t upon one plus t raise to the power four d x. Clear? अब क्या हो जाएगा क्वेश्चन, हमारा क्वेश्चन बन गया, हमने रूट टेन एक्स को, केवल टेन एक्स को टी स्क्वायर कहा है, तो integration of t square d x क्या बना, डी एक्स बनी ये value two t d t upon one plus t raise to the power four. Root t square है, ये रूट से बाहर आ जाएगा, जैसे ही आप इसको रूट से बाहर लिखेंगे टी बन जाएगा, तो t into two t d t upon, इसको आप लिख सकते हैं टी की पावर फोर प्लस वन, ऐसा भी लिखा जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। टू बाहर ले लेते हैं तो ये हो जाएगा टी स्क्वायर, या नहीं आ, लिख लीजिए यहीं पर, जरूरत पड़ेगी हमें इस टू की भी, टी की power four plus one d t. अब आपके पास ये क्वेश्चन है, ठीक है, इन केस क्वेश्चन में टू नहीं आता है तो आप टू बनाएंगे उस केस में, क्यों बनाएंगे अब बताते हैं ये भी आपको।
हमने अभी आपको बताया कि यदि नीचे पावर फोर है और ऊपर स्क्वायर है तो आप क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। अब तक हम क्वेश्चन लिख रहे थे एक्स में, तो हमने एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया। अब क्वेश्चन हमारा बना टी में, तो हम टी स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे। एक ही बात है, भाई जिस फॉर्म में क्वेश्चन दिया गया है उसी उसी से डिवाइड करना होता है हम, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब हम डिवाइड करते हैं, देखो यदि ऐसा होता है x square plus one, divide करते हैं तो बन जाता है one upon one plus x square. तो यदि ऐसा है तो हम x minus one upon x को मान लेते हैं, और यदि ऐसा बनता है एक्स स्क्वायर माइनस वन तो one minus one upon x square. इस केस में x plus one upon x को टी मानते हैं। अब यदि यहाँ पर वन ना हो तो यहाँ केवल टी स्क्वायर रह जाता है। जब हम डिवाइड करेंगे तो केवल वन मिलेगा, तो हमारा क्वेश्चन अधूरा हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसा बनाने के लिए हमने क्या किया है, हमने इसको टी टू टी स्क्वायर दिया गया है, टू टी स्क्वायर को हमने लिख लिया T square plus T square. ठीक है, टू टी स्क्वायर को हम लिख लेंगे T square plus T square. तो हमने इसको लिखा integration of T square plus T square upon T की power four plus one D T. अब क्या करेंगे, T square plus T square तो हमने टू टी स्क्वायर को लिख लिया, वन बनाना है हमें तो वन जोड़ दिया हमने, वन घटा दिया। ठीक है, वन जोड़ेंगे वन घटाएंगे। अब क्या करेंगे, प्लस वाले को अलग लेंगे माइनस वाले को अलग लेंगे। Means integration of T square plus one plus T square minus one upon T की power four plus one D T. Clear, यहां तक समझ में आ गया है। अब क्या हो जाएगा, अब दोनों को अलग अलग कर देंगे। ठीक है, इधर हम लिख देते हैं, देखो इधर लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा integration of T square plus one upon T की power four plus one plus T square minus one upon T की power four plus one D T. अब तुम्हारे पास दो अलग अलग क्वेश्चंस हैं, अलग अलग करेंगे। Integration of T square plus one upon T की power four plus one D T plus integration of T square minus one upon T की power four plus one D T. तो इन दोनों क्वेश्चंस को वैसे ही Solve करना है जैसे हमने अभी Solve करना आपको बताया है। ये दो अलग अलग पार्ट आपको मिल गए हैं, एक पार्ट ये और एक पार्ट ये। इन दोनों को वैसे ही Solve कर देना है। टी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आपका बन जाएगा one plus one upon T square. इसमें आप डिवाइड करेंगे तो one minus one upon T square. इस टाइप की कंडीशन आपके क्वेश्चन में बनकर आएगी। नीचे वाला यहाँ टी स्क्वायर बचेगा, यहाँ वन अपॉन टी स्क्वायर बचेगा। ठीक है, तो जैसे x square plus one upon x square था, ठीक इसी तरह यहाँ भी T square plus one upon T square. पहले वाले में T minus one upon T को एक्स T तो हम ऑलरेडी ले चुके हैं तो आप u मान लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरे वाले में x plus one upon x को t plus one upon t को v मान लीजिएगा। दो अलग अलग टाइप के क्वेश्चन हो जाते हैं, तो दो अलग अलग वेरिएबल आपको चाहिए, ठीक है, दो अलग अलग वेरिएबल चाहिए, तो पहले में u मान लीजिएगा, दूसरे में v मान लीजिएगा, या फिर टी वन टी टू मान लीजिएगा, वो आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग है, जैसा आपको सही लगता है, इजी लगता है करने में, वैसा कर लीजिएगा। जब टोटल क्वेश्चन हमारा Solve हो जाएगा, जब हमारे आंसर आ जाएगा, तब आप टी की वैल्यू रख दीजिएगा। टी की वैल्यू क्या मिलेगी यहाँ से, रूट टेन एक्स, ठीक है, रूट टेन एक्स टी हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पर हमारा ये Chapter खत्म हो जाता है, इंटीग्रेशन ऑफ स्पेशल फंक्शंस या सम इंपॉर्टेंट इंटीग्रल या Some Special Integral. तो यहाँ पर हमारा Chapter खत्म हो जाता है। आपको सारे लेक्चर्स देख लेने हैं जिन्होंने सारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं अब तक के, मीन्स इस Chapter के, क्योंकि बहुत सारे टाइप हैं इसमें। क्वेश्चन थोड़े बड़े भी हैं, कुछ क्वेश्चन थोड़े इजी हैं, कुछ क्वेश्चन थोड़े लेंदी हैं। तो आप यदि स्टेप बाय स्टेप चल के क्वेश्चन को Solve करेंगे तो क्वेश्चन को Solve करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आसानी से क्वेश्चन को Solve हो जाएंगे। जैसे हमने टाइप में कैटेगराइज किया गया है, हम फिर से आपको बता दें, जब हमने Chapter स्टार्ट किया था तब भी आपको बताया था कि ऐसा हो सकता है कि आपकी बुक में कैटेगराइज ना किया गया हो, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री करके हमने कर दिया है ताकि आसानी रहे समझने में कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चन को इस मेथड से Solve किया जाता है, ठीक है, इसलिए हमने कैटेगराइज कर दिया है। तो यदि बुक में नहीं है तो आप परेशान मत होइएगा, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन जितने टाइप के बन सकते थे वो सब पॉसिबल क्वेश्चन हमने आपको करा दिए हैं। अब आपको प्रैक्टिस कर लेनी है, मैक्सिमम प्रैक्टिस कर लीजिएगा जितना पॉसिबल हो सकता है। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आप सभी के लिए अच्छा रहेगा। प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ वहाँ से मिल जाती है आपको। तो चैनल चैनल का नाम है, टेलीग्राम चैनल का नाम JEC Polytechnic सेमेस्टर क्लासेस। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है, वहाँ जाकर भी आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर अपना जो मेथड है टेलीग्राम डाउनलोड कीजिए, सर्च कीजिए, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे आपको ईजी लगे उस टाइप से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा जितने स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, JE CLASSES यूट्यूब चैनल, वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए फिर मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट क्लास में नए Chapter के साथ। ये हमारी इस Chapter के साथ ये यूनिट भी खत्म हो जाती है, इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट, ये यूनिट खत्म हो जाती है। वैसे तो आ, हो सकता है कुछ बुक में यूनिट ना दी गई हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम नेक्स्ट Chapter के साथ आपसे मिलेंगे जिसका नाम है डेफिनेट इंटीग्रल। लिमिट्स उस Chapter में दी गई होंगी। काफ़ी इंपॉर्टेंट Chapter और काफ़ी इंटरेस्टिंग Chapter है, तो आप सभी को मैक्सिमम आना है क्लास में और पूरा पढ़ के आइएगा इससे पहले वाला, क्योंकि डेफिनेट इंटीग्रल में हमें इंटीग्रल करना, इंटीग्रल तो करना ही है, साथ साथ लिमिट्स भी रखनी है। तो देखिएगा Chapter पढ़ने में आपको काफ़ी अच्छा लगेगा जब आप सारा सीख जाएंगे इससे पहले वाला। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए और मेहनत करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।